हेलो फ्रेंड्स, आपका एक नए वीडियो में स्वागत है। आज हम बात करेंगे उपमा अलंकार के बारे में। उपमा अलंकार किसे कहते हैं, उपमा अलंकार को हम कैसे पहचानेंगे, आज ये सब हम इस वीडियो में जानेंगे। फ्रेंड्स, परीक्षा की दृष्टि से ये वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और इसे जानना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। मैं इस वीडियो में आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसकी सहायता से आप एक मिनट में उपमा अलंकार को पहचान जाएंगे। तो आइए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करें उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि उपमा अलंकार किसे कहते हैं, आखिर में उपमा अलंकार की परिभाषा क्या होती है। इसकी परिभाषा बहुत ही आसान है, आप लोग इसे एक लाइन में आराम से याद कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि इसकी परिभाषा क्या होती है। इसकी परिभाषा बहुत ही आसान है कि जहाँ किसी व्यक्ति या वस्तु की किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु से गुण धर्म स्वरूप के आधार पर तुलना की जाती है या समानता बताई जाती है, वहाँ पर उपमा अलंकार होता है। अर्थात आसान भाषा में मैं समझेंगे कि जहाँ पर किसी व्यक्ति की, जहाँ पर किसी व्यक्ति या वस्तु की किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु से उसके गुण धर्म और स्वरूप के आधार पर तुलना की जाती है या समानता बताई जाती है, वहाँ पर उपमा अलंकार होता है। जैसे हरिपद कोमल कमल से, हरिपद कोमल कमल से, हरिपद कोमल कमल से, इसका अर्थ ये हो गया प्रभु विष्णु जी के या भगवान विष्णु जी के जो पैर हैं वो कमल के समान कोमल है, यानी कि जो भगवान विष्णु के पैर हैं इसकी तुलना कमल से यहाँ पर की जा रही है कि जो भगवान विष्णु के पैर हैं वो कमल के समान कोमल है, यानी उनके पैरों की तुलना कमल से की जा रही है। अर्थात यहाँ पर क्या है, उपमा अलंकार है। मैं यहाँ पर इसका स्पष्टीकरण कर देता हूँ। जैसे यहाँ पर हरिपद, हरिपद उपमेय हो गया, इसमें उपमान हो गया कमल, यानी कमल जो है वो अप्रस्तुत है, जो हरि के पैर हैं वो प्रस्तुत हैं। वाचक शब्द यहाँ पर से है और साधारण धर्म इसमें कोमल है, यानी यहाँ पर प्रभु श्री, प्रभु श्री विष्णु जी की जो तुलना है, पैरों की तुलना वो कमल से की जा रही कि जो उनके पैर हैं वो कोमल हैं, किसके समान, कमल के समान कोमल है। अर्थात यहाँ पर उपमा अलंकार है। आसान भाषा में हम इसे ऐसे समझेंगे कि प्रभु श्री विष्णु जी की तुलना, प्रभु श्री विष्णु जी की तुलना जो उनके पैरों की तुलना है वो कमल से की जा रही कि जो हरिपद हैं, जो प्रभु जी के जो पैर हैं वो कमल के समान कोमल है, यानी उनके पैरों की तुलना कमल से की जा रही है। यहाँ पर दिया गया है कि जब किसी व्यक्ति वस्तु की किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु से उसके गुण धर्म के आधार पर समानता या तुलना की जाती है तो वहाँ पर उपमा अलंकार होता है। अर्थात यहाँ पर जो इनके पैरों की तुलना है या इनकी जो पैरों की तुलना है, जो समानता की जा रही है वो कमल से की जा रही है, अर्थात यहाँ पर उपमा अलंकार है।
सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि उपमा अलंकार किसे कहते हैं और उपमा अलंकार को हम कैसे पहचानते हैं ये आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। यदि video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसमें कुछ ना समझ में आया हो या इसमें कुछ डाउट हो तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।